Hello friends, welcome to AK Invest Academy. हाल ही में येस बैंक के Q4 के रिजल्ट्स आए हैं एंड रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए हैं, जैसे कि हम सबको दिख रहा है। Losses quarter over quarter as well as in comparison to same quarter in the last financial year losses बड़े ही हैं बैंक के। बट मैं इस चीज़ को ऐसा देखूंगा कि इस टाइम पे येस बैंक के फाइनेंशियल्स को इतना आप देख भी नहीं सकते कि फाइनेंशियल्स में इम्प्रूवमेंट आ जाएगी। काफ़ी बड़े बड़े लॉसेज हैं, एसेट क्वालिटी काफ़ी वीक है ऑलरेडी बैंक की। मार्च 2020 में हमें इस फ्रॉड के बारे में पता लगा था, बट पता नहीं कितने साल या कितने महीने पहले से वो गड़बड़ चल रही थी प्रमोटर्स द्वारा बैंक में, तो हमें तो ये पता नहीं है ना दोस्तों। एंड जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि घाव जितना बड़ा होता है, जितना गहरा होता है, उसे भरने में उतना ही ज़्यादा टाइम लगता है। सेम सिचुएशन की येस बैंक की है इस टाइम पर कि चीज़ें काफ़ी ख़राब हैं जिन्हें इम्प्रूव होने में टाइम लगेगा एंड काफ़ी टाइम लगेगा। ये रातों रात चीज़ें इम्प्रूव नहीं होंगी। क्वार्टर ओवर क्वार्टर या डेली बेसिस पर अगर आप स्टॉक के प्राइस को देखते रहेंगे, ट्रैक करते रहेंगे, तो रातों रात कुछ भी नहीं होने वाला। मैनेजमेंट नहीं आ चुकी है बैंक में, स्ट्रॉन्ग शेयर होल्डर्स के हाथ में है बैंक। तो अब मैनेजमेंट वाइज या वर्किंग वाइज ऑपरेशनली कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, बट, अ, क्योंकि चीज़ें ख़राब ज़्यादा हैं तो इम्प्रूव होने में भी थोड़ा टाइम लगेगा। बट ये नेगेटिव पॉइंट्स के साथ कुछ पॉजिटिव हाइलाइट्स भी दिखी मुझे, अ, बैंक की प्रेस रिलीज़ में। अगर आप देखें तो जो डिपॉजिट्स हैं वो ग्रो हुए हैं quarter over quarter as well as year over year and 6.5 lakhs CASA accounts खुले हैं। कासा मतलब करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट, तो कासा अकाउंट्स खुले हैं इतने ज़्यादा, जो दिखाता है कि बैंक में कस्टमर्स का भरोसा लौट रहा है। And because of this CASA to deposit ratio भी इम्प्रूव हुई है, जो पिछले, अ, साल मार्च 2020 में 162% थी, वो अभी इम्प्रूव होकर 102% हो चुकी है। तो एंड सेकंड मेजर, अ, जो पॉजिटिव चीज़ दिखी मुझे वो थी कि रिकवरीज़ 5000 करोड़ के आसपास की रिकवरीज़ की है बैंक ने पिछले फाइनेंशियल ईयर में, एंड उसमें से 1960 करोड़ तो लास्ट क्वार्टर में ही रिकवर किया गया है। तो ये दोनों पॉइंट्स काफ़ी पॉजिटिव दिखते हैं मुझे बैंक के लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस के लिए। अब मेरा क्या व्यू है बैंक को लेकर, आइए समझते हैं, देखते हैं कि कुछ डिटेल्स मैंने शेयर की हैं शेयर प्राइस पर, उसे ऑब्जर्व करते हैं। तो क्लोज टू 2009 प्राइस के आसपास ही है स्टॉक का प्राइस। जब फाइनेंशियल क्राइसिस आया था 2008 में लेहमन ब्रदर्स के कोलैप्स के टाइम पे, उस टाइम पे भी स्टॉक का प्राइस इसके आसपास ही चलता था, उन्हीं लेवल्स पर है स्टॉक का price. And all time high उसके बाद 2018 में 400 रुपये का देख चुका है एंड 6 रुपये के आसपास का, टू बी प्रिसाइज 5.65 का लो देख चुका है, ऑल टाइम लो मार्च 2020 में जब ये फ्रॉड सामने आया था।
S B I major share holder है बैंक का, जो कि 30 परसेंट का स्टेक ओन करता है। Apart from S B I other financial institutions like L I C, I C I C I bank, other life insurance companies like H D F C, even Axis bank, ये सब होल्ड करते हैं हिस्सा। अगर आप होल्डिंग वाइज देखें तो प्रमोटर को तो पहले ही बार कर दिया गया था मार्च 2020 में, एंड now जो शेयर होल्डिंग है वो काफ़ी मजबूत हाथों में है, जिसमें से 47 परसेंट के आसपास का जो होल्डिंग है वो तो डी I eyes के पास है एंड 13 टू 14 परसेंट के आसपास एफ I eyes के पास है। रिटेल पब्लिक के पास 40 परसेंट का स्टेक है। तो मैं ये देख सकता हूँ कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैंड्स में है इस टाइम पे बैंक। इंस्टीट्यूशंस को दस रुपये पे शेयर अलॉट किए गए थे मार्च 2020 में, जब इस बैंक को बेल आउट करना था। उसके बाद जुलाई 2020 में भी एफपीओ आया, फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर, जिसमें आपके मेरे जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स भी पार्टिसिपेट कर सकते थे। उसका प्राइस था बारह रुपये, तो 10 से बारह रुपये पर तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखता है। एंड ऑल्सो because ज़्यादातर negative and bad news stock का प्राइस ऑलरेडी डिस्काउंट कर चुका है, तो चीज़ें यहाँ से ज़्यादा ख़राब होती हुई दिखती नहीं हैं। हाँ, ये हो सकता है कि अगले क्वार्टर में भी शायद असेट क्वालिटी और ख़राब हो जाए, कोरोना की सिचुएशन ख़राब हुई तो चीज़ें शायद और थोड़ी वर्स हो जाएं, बट ज़्यादातर बैड थिंग्स फैक्टर्ड इन है ऑलरेडी स्टॉक के प्राइस में। बट अब आप सब लोगों के मन में यही ख्याल आ रहा होगा कि ऐसे बैंक को जो इतने लॉसेज में चल रहा है, जिसके इतने असेट क्वालिटी ख़राब है, हम इस पे इतना ध्यान दे ही क्यों रहे हैं, मैं इसको एनालाइज भी क्यों कर रहा हूँ। आप सही सोच रहे हैं बिल्कुल दोस्तों। मैं अगर ये कोई बहुत ही छोटे लेवल का, छोटे स्केल का बैंक होता या कोई छोटी सी कंपनी होती तो मैं कभी भी इसकी तरफ ध्यान नहीं देता, बट because ये काफ़ी बड़ा बैंक है जिसका लार्ज ब्रांच नेटवर्क है एंड स्केल ऑफ ऑपरेशंस भी काफ़ी बड़ा है, एंड यही रीज़न था कि मार्च 2020 में एस बी I led consortium द्वारा इसे बेल आउट भी करा गया। मोर ओवर ये बैंकिंग सेक्टर को बिलोंग करता है जिसे कोई भी गवर्नमेंट डूबने नहीं दे सकती, because अगर ऐसा होगा तो सिटीजन्स का सरकार पर से, सिस्टम पर से, बैंक्स पर से भरोसा ही उठ जाएगा। Because अभी फाइनेंशियल्स ख़राब हैं तभी स्टॉक प्राइस इतना नीचे है। अगर चीज़ें सही होती तो प्राइस कभी इतना नहीं होगा। इसलिए मैं इसको एक long term call option की तरह देख रहा हूँ। जब भी हमारा मार्केट पे शॉर्ट टर्म में व्यू होता है कि मुझे लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगी, तो मैं call option में पोजीशन लेता हूँ जो एक महीने में, दो महीने में या तीन महीने में एक्सपायर हो जाती है। सिमिलरली लॉन्ग टर्म में लाइक पाँच से सात साल के अंदर मुझे इस बैंक में अच्छी खासी इंप्रूवमेंट आती हुई दिखती है। तो मेरा एक व्यू है कि ये लॉन्ग टर्म में ऊपर जाएगा, तो मैं एक long term call option की तरह ही इस स्टॉक के प्राइस को ट्रीट कर रहा हूँ, जहाँ पे प्रीमियम जो है मैं वो स्टॉक का प्राइस ही दे रहा हूँ। वो प्राइस ही इतना कम है, तेरह चौदह रुपये, जो कि एक प्रीमियम की तरह है। मुझे इसके ज़ीरो होने से कुछ फ़र्क भी नहीं पड़ना चाहिए, तो मैं उतना पैसा ही यहाँ पे लगाऊंगा जो अगर ज़ीरो भी हो गया तो मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा एंड मैं उससे स्ट्रेस में या परेशानी में नहीं आऊँगा।
अगर मैं आपको एक लेमन लैंग्वेज में समझाऊं, जब भी हम मूवी देखने जाते हैं, 500-700 रुपये खर्च करके आते हैं तो वो कंज्यूम कर लेते हैं जो कभी वापस नहीं आता। अगर मुझे पंद्रह रुपये का एक समोसा खाना है, तीस रुपये का एक सैंडविच खाना है, तो अगर मैंने वो खा लिया तो उसके बाद वो पैसा कभी वापस नहीं आया था, कंज्यूम एंड गॉन। उसी तरह से आप ये सोचिए, आप पंद्रह पंद्रह रुपये का एक येस बैंक का शेयर या डेढ़ सौ रुपये के दस येस बैंक के शेयर खा रहे हैं एंड कंज्यूम कर रहे हैं जो कभी वापस नहीं आएगा। आपको ये भरोसा होना चाहिए कि मुझे लॉन्ग टर्म विजन दिखता है, पर अभी के लिए मुझे लगता है ये ज़ीरो भी हो सकता है एंड वो अगर हो भी गया तो मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। यही रीज़न है कि यहाँ पर अपना वो पैसा प्लीज़ एलोकेट मत कीजिए जो खोने से आपको फाइनेंशियल इम्पैक्ट पड़ेगा। एंड करना भी है या नहीं करना वो आपका डिसीजन है, अपना ड्यू डिलीजेंस ज़रूर कीजिए। बिकॉज़ अगर आपने ज़्यादा शेयर्स ले लिए, से दस हज़ार पचास हज़ार शेयर, बिकॉज़ ये छोटा अमाउंट का शेयर है तो मैं ज़्यादा ले लेता हूँ, मुझे ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है, इस लालच में बिल्कुल नहीं आइएगा। आ, क्या पता अगर बैंक परफॉर्म नहीं कर पाया, कुछ ऐसी चीज़ें निकल आई जो अभी हमें नहीं पता और चीज़ें और ख़राब हो गई, या काफ़ी लंबा टाइम ले लिया, या कुछ भी हो सकता है। तो प्लीज़ वही पैसा एलोकेट कीजिए जो आप खोने को तैयार हैं एंड जो ज़ीरो हो जाएगा तो आपको फ़र्क नहीं डालेगा। होप आपको मेरे एनालिसिस से कुछ हेल्प मिले ये डिसाइड करने में कि अब मैं क्या करूँ इस शेयर में, क्या मुझे रुकना चाहिए, क्या मुझे और लेने चाहिए, या क्या मुझे एवरेज आउट करना चाहिए। टू टेल यू, मेरी कोई प्रीवियस पोजीशन नहीं है येस बैंक में, मैंने कभी येस बैंक लिए ही नहीं था अभी तक अपनी लाइफ में। तो कुछ बहुत छोटे अमाउंट के शेयर्स लिए हैं मैंने, जो मैं टाइम टाइम पर थोड़ा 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 इंक्रीज़ कर लूँगा। पाँच शेयर, दस शेयर ले लिए, पंद्रह शेयर, पचास शेयर ले लिए, तो बहुत ही छोटा अमाउंट जो जाने से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। कोई भी क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट करके हमें रीच आउट कीजिए एंड मैं उसका जवाब ज़रूर देने की कोशिश करूँगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसे प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, ना पसंद आई हो तो डिसलाइक करें। हमारा मोटिवेशन बढ़ाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एंड साथ ही में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप फ्यूचर की कोई भी वीडियो मिस ना करें। I am Amanpreet, thanks for watching guys, take care, bye bye.